नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं single colour का एक बेहद खूबसूरत डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। यदि आपको सिर्फ सीधा उल्टा बुनने आता है तो भी आप इस डिज़ाइन को आसानी से बना सकते हैं और बनने के बाद बेहद खूबसूरत है। इसे आप जेंट्स स्वेटर में, लेडीज़ स्वेटर में, बच्चों के स्वेटर में, चाहे किसी भी प्रोजेक्ट में डालेंगे, ये सब में बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे बनाने के लिए हमें चार के मल्टीपल फंदे चाहिए और एक फंदा एक्स्ट्रा। ऐसे चार चार फंदे हम गिने तो लास्ट में एक फंदा बचना चाहिए, तो डिज़ाइन अच्छे से सेट हो जाएगी। डिज़ाइन बताने से पहले आपसे अनुरोध है कि यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो और डिज़ाइन अच्छे लगे तो कृपया इसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। ये डिज़ाइन सामने की तरफ से डलता है, तो यदि आपको अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हों तो आप रॉन्ग साइड से फंदे बढ़ा लीजिएगा। और ये डिज़ाइन का पहला लाइन है और सामने से, तो पहला फंदा हम उल्टा बुन लेंगे। अब देखिए, ऐसे हम इस धागे को उंगली पे, अंगूठे पे लेंगे और दोनों सिरों को ऐसे सिलाई के नीचे से ले लेंगे। फिर ऐसे खींच के देखेंगे, जो सिरा खींचने पे खींचता ना हो, जिधर से खींचता हो उधर से हमें नहीं बुनना है। जो सिरा खींचने पे ना खींचता हो उधर से हमें एक फंदा सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा बुनना है और इसे अपनी तरफ कर लेंगे धागे को और दूसरे सिरे को ऐसे खींच देंगे। खींच दिया। अब उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा उल्टा। ये हम हमने दोनों इसको ऐसे सिलाई के नीचे कर लिया। अब इस सिरे को जो खींचने पे खींचता इसको पकड़ लेंगे। अब पहले फंदे को हम सीधा बुनेंगे, फिर ऊन अपनी ओर करेंगे, अगले फंदे को उल्टा, फिर उन दूसरी ओर करेंगे, अगले फंदे को सीधा, फिर उन अपनी ओर कर लेंगे। अब जो सिरा हमने इधर छोड़ा हुआ है इसको ऐसे खींचेंगे, बहुत ज़्यादा हमें टाइट नहीं करना है। फिर उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा उल्टा। आप ऐसे भी कर सकते हैं, उन दूसरी ओर एक फंदा सीधा, उन अपनी ओर एक फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर एक फंदा सीधा। अब उनको अपनी ओर करें और इन तीन फंदों को हम बाएं सिलाई पे चढ़ा लेंगे। अब उनको दूसरी ओर करें और इन्हें वापस दाहिने सिलाई में चढ़ा लें और उन अपनी ओर अगला फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर। अब हमें तीन फंदा बुनना है, पहला सीधा, उन अपनी ओर, दूसरा उल्टा, उन दूसरी ओर, तीसरा सीधा। अब उनको हम अपनी तरफ करेंगे और इन तीन फंदों को हम बाएं सिलाई में चढ़ा लेंगे, एक दो तीन। उन दूसरी ओर करेंगे और इन तीन फंदों को वापस दाहिनी सिलाई में चढ़ा लेंगे। तो ये हमारा जो थ्रेड है वो इन तीन फंदों के चारों तरफ देखिए लिपट जा रहा है। अब फिर उन हमको अपनी ओर करना है। देखिए ये थ्रेड जो है हमें हमारा इन तीन फंदों के चारों तरफ लिपट गया। ठीक है, अब अगले फंदे को हम इसको थोड़ा ढीला कर लें। अब अगले फंदे को हम उल्टा बुनेंगे, उन दूसरी ओर। अब फिर तीन फंदा हमें बुनना है, एक सीधा उन अपनी ओर, दूसरा उल्टा उन दूसरी ओर, तीसरा सीधा। अब फिर उनको हमें अपनी तरफ कर लेना है। इन तीन फंदों को बाएं सिलाई में चढ़ाएंगे, उनको दूसरी ओर करेंगे, वापस इन्हें दाहिनी सिलाई में चढ़ाएंगे, उनको अपनी तरफ करेंगे। तो देखिए थ्रेड इन तीन फंदों के चारों तरफ लिपट गया है। अब अगला फंदा हमें उल्टा बुनना है, फिर उन दूसरी ओर करिए, तीन फंदा बुनिए, एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा। और फिर इन तीनों फंदों के चारों तरफ हमें थ्रेड को लपेट लेना है। उन दूसरी ओर किया, तीनों फंदों को दाहिने सिलाई में लिया, उनको अपनी ओर अगला फंदा उल्टा। और आप चाहें तो ऐसे सिलाई के नीचे से ऐसे ले जाइए, पहले फंदे को सीधा। अब देखिए दूसरा सिरा हमारा इधर ही है, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर उनको अपनी तरफ करेंगे, इस सिरे को ऐसे खींच लेंगे और फिर घुमाकर वापस अगला फंदा हमें उल्टा बुन लेना है। तो देखिए तीन तीन फंदों के चारों तरफ फंदे लिपटे हुए हैं और एक फंदा बीच में उल्टा है। अब ये रॉन्ग साइड है तो रॉन्ग साइड में हम सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। दूसरी लाइन में सभी फंदों को हमें उल्टा बुन लेना है। तो हमने दूसरी लाइन में सभी फंदों को उल्टा बुन लिया। अब हम फिर आ जाते हैं सामने की तरफ और ये हमारे डिज़ाइन का तीसरा लाइन है। तो तीसरे लाइन में हम पहले फंदे को उल्टा बुनेंगे, दूसरे फंदे को सीधा बुनेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे और इन दोनों फंदों को बाएं सिलाई में चढ़ाएंगे, धागे को दूसरी तरफ करेंगे, दोनों फंदों को दाहिनी सिलाई में और वापस उनको अपनी तरफ। अब देखिए ये इस फंदे को हमें उल्टा बुनना है। ये जो हमने तीन फंदे लपेटे थे तो ये बीच का फंदा है, इसे हम उल्टा बुनेंगे, उन दूसरी ओर करेंगे। फिर तीन फंदे हम बुनेंगे, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, उल्टा उन दूसरी ओर करेंगे, अगला सीधा, फिर उनको अपनी ओर करेंगे, तीनों फंदों को वापस बाएं सिलाई में, उनको दूसरी तरफ, तीनों फंदों को दाहिनी सिलाई में और वापस उनको अपनी तरफ, अगला फंदा उल्टा। यानी पहला ही लाइन है और हम डिज़ाइन दो फंदा आगे आ गया है। अब फिर हम चाहें तो यूं बुन लें, खींचने वाले सिरे से पहला फंदा सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर उनको अपनी तरफ दूसरे सिरे को ऐसे खींच लें, वापस घुमाकर अपनी तरफ लाएंगे, अगला फंदा उल्टा, फिर इसके दूसरे सिरे को सिलाई के नीचे कर लेंगे, अगले फंदे को सीधा बुनेंगे, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर उनको अपनी तरफ दूसरे सिरे को ऐसे खींच लेंगे, फिर घुमाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, अगला फंदा उल्टा, फिर इसके दूसरे सिरे को सिलाई के नीचे कर लेंगे, अगले फंदे को हमें सीधा बुनना है, फिर उल्टा। अब देखिए जो फंदा ये बीच का था अब ये हमारा दूसरा फंदा हो जाएगा। इसे उल्टा ही बुनेंगे, फिर उन दूसरी ओर सीधा, उनको अपनी तरफ करेंगे और दूसरे सिरे को ऐसे पकड़ के खींच लेंगे। अब फिर घुमाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे। देखिए तीनों फंदों में धागे को हमने लपेट लिया है। अगला फंदा हमारा उल्टा रहेगा। फिर हम इसके दूसरे सिरे को सिलाई के नीचे ऐसे कर लेंगे और हमें पहले ही देखिए जो फंदा खींचने पे खिंचता ना हो उसी से बुनाई करनी है। इसको यूं ही छोड़ देंगे। अगला फंदा हम सीधा बुनेंगे, फिर उन अपनी ओर, अगला फंदा उल्टा, उन दूसरी ओर, नेक्स्ट फंदा सीधा। अब फिर उनको हम अपनी तरफ कर लेंगे और थ्रेड को हम खींच लेंगे। तो हमें एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा ही बुनना है, लेकिन थोड़े से अलग तरीके से। देखिए बुनने के बाद उनको अपनी ओर करेंगे, इसे धागे को खींच लेंगे तो एक खूबसूरत सा पैटर्न बनता चला जाएगा। उन अपनी ओर, अगला फंदा उल्टा। अब दो फंदे बचे हैं तो ऐसे करेंगे, नेक्स्ट फंदा सीधा, अगला उल्टा, थ्रेड को खींच लेंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदों को उल्टा बुन लेंगे। तो बेसिकली ये एक ही लाइन का डिज़ाइन है। रॉन्ग साइड से हमें हर लाइन में सभी फंदे उल्टे बुनने हैं। तीसरी लाइन में डिज़ाइन दो फंदा आगे बढ़ जाएगा। बस डिज़ाइन बहुत ही आसान है और इन्हीं चार लाइनों को हमें ऊपर ऊपर दोहराना है। एक बार जहां हम डिज़ाइन बना रहे हैं, अगली बार उसके बीच में हम डिज़ाइन बनाएंगे।
तो ऐसे ही ये डिज़ाइन बनेगा। मैं थोड़ा सा बना के आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बताने के लिए मैंने आपको दो तरीके बताए। आप दोनों तरीकों में से किसी भी तरीके से डिज़ाइन को बना सकते हैं। रिज़ल्ट दोनों में एक ही आएगा। लेकिन ये जो तरीका मैंने बताया, इसके सिलाई के अंदर से ऐसे धागे को दोनों सिरे को निकाल के और फिर जो वर्किंग थ्रेड है, मतलब जिधर से हम खींचने पे ये न खींचता है उस सिरे को वापस करेंगे। दूसरा सिरा हमारा सिलाई के अंदर ही है, देखिए इधर ही है। अब इससे एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा और एक फंदा सीधा बनाएंगे और फिर इसे हम वापस दूस अपनी तरफ कर लेंगे, इस थ्रेड को खींच देंगे। इसमें ये हो रहा है। अब फिर ऊन घुमाकर वापस अपनी तरफ लाएंगे, फिर एक फंदा उल्टा, फिर इसके दूसरे सिरे को भी हम सिलाई के ऐसे नीचे रख लेंगे। अब जो सिरा खींचने से खींचता ना हो उसको हम सिलाई के दूसरी तरफ करेंगे। देखिए ये ऐसे हो गया है। अब अगला फंदा सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर ऊन अपनी तरफ। अब देखिए ये जो हमने इधर रखा हुआ था, इससे ये फ़ायदा होगा कि हमें फंदों को बार-बार बाएं सिलाई से दाएं सिलाई पे करना नहीं पड़ेगा और हमें बनाने में आसानी होगी और जल्दी बनेगा। तो तरीका, किसी भी तरीके को आप अपनाएंगे डिज़ाइन तो एक ही बनेगा, लेकिन ये थोड़ा आसान तरीका होगा। देखिए ऐसे खींचा, हमें एक बार बाएं सिलाई में फिर दाएं सिलाई में करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उनको अपनी तरफ अगला फंदा उल्टा, उन दूसरी तरफ। अब इसके दूसरे सिरे को भी हम ऐसे सिलाई के नीचे से ऐसे लाएंगे लूप बनाकर, और ऐसे खींचने से जो सिरा खींचता ना हो उसको हम वापस दूसरी तरफ कर लेंगे और फिर तीन फंदा बुनेंगे, एक सीधा, एक उल्टा और एक सीधा। फिर उनको हम अपनी तरफ कर लेंगे और ये धागा जो हमने इधर रखा हुआ था, अब देखिए इससे ये फ़ायदा होगा कि इधर हमने खींचा और फिर वापस घुमा के अपनी तरफ लाए। तो हमें इन तीन फंदों को एक बार बाएं सिलाई में, एक बार दाहिनी सिलाई में करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और फिर अगला फंदा उल्टा। तो चार फंदों का ये डिज़ाइन है और चार लाइन का डिज़ाइन है। तो बनाना देखिए कितना आसान है और जल्दी ये बन भी रहा है। तो फ्रेंड्स, आप बहुत ही यूनिक डिज़ाइन है, आप एक बार इसे अपने प्रोजेक्ट में ज़रूर आजमाइएगा। आप इस पर, इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकते हैं, चाहे जेंट्स स्वेटर में। देखिए जेंट्स स्वेटर में कितना खूबसूरत लगेगा, लेडीज़ स्वेटर में बना सकते हैं, बच्चों के स्वेटर में बना सकते हैं, बच्चों के कैप में, हैट में, सॉक्स में, शूज़ में, किसी में भी आप इसे बनाइए, ये बहुत ही अच्छा लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, डिज़ाइन बेहद खूबसूरत और यूनिक है। ये सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। डिज़ाइन बहुत ही लाजवाब है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है, देखिए ये ऐसा दिखाई देगा। तो आशा है आपको डिज़ाइन पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कर दें। Thanks for watching.